एक जुलाई से आपकी जिन्दिगी में बहुत सारे बदलाव आने वाले हैं, बहुत कुछ, मने बहुत कुछ. इन बदलाव का सीधा असर आपकी pocket पे आपकी जिन्दीगी पे पढ़ने वाला है इसलिए जरूरी है कि इन सभी नियमों की आपको जानकारी हो पहले से आपको ये पता होना चाहिए ये बदलाव जो हैं मैं आपको बताने वाली हूँ बहुत जरूरी बदलाव हैं आपको बहुत सारी जानकारी इसके बारे में देने वाली हूँ आप पूरी वीडियो देखिएगा क्योंकि ये सारे बदलाव जो हैं आपकी जिन्दगी बदलने वाले हैं अगर आप पूरी वीडियो नहीं देखिएगा तो आपको पूरे बतलाब भी पता नहीं चलेंगे, एक और बात, अगर आप पहली बार मेरे चैनल Ambi Speaks पे आए हैं, तो आप इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, तो चलिए वीडियो के और बढ़ते हैं कि क्या क्या नि एक जराई से ATM से पैसा निकालने और चेक बूक का इस्तिमाल करने पर ग्रहापों को एक्स्टा चार्ज देना होगा, बेसिक सेविंग अकाउंट डिपॉजिट अकाउंट पर भी ये नियम लागू होंगे, SBI के ATM या ब्रांच से चार बार से अधिक पैसा निकालना तो फ् चेक बूक लेने के लिए भी आपको ज्यादा चार्ज देना होगा, इसी तरीके से IDVI बैंक ने भी अपने हाँ कुछ चेंजिस किये हैं, IDVI बैंक एक जुलाई से चेक लिफ चार्ज, सेविंग अकाउंट चार्ज और लॉकर चार्ज में कुछ बदलाव करने जा रहा है, ज साथ और दस बार से घटा करके पास-पास बार कर दिया है, इसके अलावा ग्रहकों को अब हर साल सिरफ 20 बन्य की चेक बुक ही मिलेगी, फ्री में, बाकी अगर आपको और चेक बुक लेनी है तो इसके लिए आपको पांच रुपे का भुगतान अलग से करना होगा, इसके अलावा सीनियर सिर्जन को लॉकर पर मिलने वाला डिसकॉंट भी तभी मिलेगा जब उनका मंतली एवरेज बैलेंस दस जार होगा, सिंडिकेट बैंक के ग्रहकों को भी कुछ चेंजिस का सामना करना पड़ेगा, सिंडिकेट बैंक, कैनेडा बैंक में मर्स हो चुका है, ज इंडिकेट बैंक के ग्रहकों को अब अपनी बैंक शाका के लिए नए IFC कोड का नमबर लेना होगा, उनको उसकी जानकारी लेनी होगी, और अब अधार कार्ड की तर्श पेस वैलरी के नक की यूनिक पैचान जो है वो होगी, बहुत जरूरी, बहुत अनिवारी होगी, ग देश के सभी नागरिकों की पैचान अधार कार्ड में UID के जरीए की गई है, ठीक उसी तरह से सरकार एक जुलाई से जोलरी के हर नक की विशिष्ट पैचान UID अनिवारे बनाने जा रही है, ये एक बहुती, मैं समझती हूँ कि बहुत अच्छा कदम है, इससे लोग काफ यूज करता है, तो उसको ऐसा करने से पहले दस बार सूचना पड़ेगा, इसके अलावा सिलेंडर की कीमतों में बदला हो सकता है, हर महीने की पहले तारिक को किन सरकार LPG सिलेंडर की कीमत की घोचना करता है, पिछले महीने सरकार ने 19 किलो वाले कमर्शिल सिलेंडर की दाम 122 रुपे की कटोथी की थी और छोटी बचत जाने की स्मॉल सेविंग में निवेश करने वालों को चटका लग सकता है सरकार ने एपरेल जूम की तिमाई के लिए सभी मार्श में इनमें सभी के लिए इनमें मार्श में इनकी ब्याजदरों में कटोथी की है लेकिन बाद में इस कटोथी को वापस्रे लिया था पीपी ऐफ सुकन्या समरदी योजना किसान विकास पत्र सीनियर शिट्जन सेविंग स्कीम नेशनल सेविंग सेटिफिकेट मंदली इंगम स्कीम टाइम डिपोजिट और रिकारिंग डिपोजिट स्कीम स्मॉल सेविं स्कीम में आती हैं और एक और खास बात है जो गाड़ी के शौकिन है देश की सबसे बड़ी कार निर्माता मारूति सुजी की इंडिया की कारें और हीरो की बाइक एक जुलाई से महंगी होने वाली है हीरो स्कूटर और मोर्ट सैक्ल के एक शोरूम कीमते तीन जार रुपए तक बढ़ा रहे हैं वहीं मारूति की भी अपनी कीमते बढ़ाने की प्लानिंग है कारों के दाम को बढ़ाया जाएगा और एक सबसे मत्दून जानकर यह है कि आएकर अधिनिया में हाली ही में सेक्शन 194 क्यों जुड़ा गया है यह सेक्शन किसी असान किसी सामान को खरीदने से पहले ही तैक कीमत के बुक्तान पर लगने वाले टेक्स टीडियस से जुड़ा हुआ है और नए सेक्शन के तहत 50 लाग से उबर की कारोबारी खरीद पर 0.10 फिसदी टीडियस काटा जाएगा अगर पिछले साल किसी कारोबारी ने टर्नोवर 10 करोड या उसे अधिक दिखाया है या उसका रहा है तो इस साल वो 50 लाग से उपर तक का माल खरीद सकेगा इस से उबर की विक्री पे टीडियस कटेगा एक जुलाई से 206 एबी सेक्शन भी परभाब में आ जाएगा इसके भी काफी इंपेक्ट पढ़ने वाले हैं इसके तहत अगर विक्रिता ने दो साल तक आएट का रिटन नहीं भरा तो यह टीडियस 5% हो जाएगा यानि पहले जो टीडियस 0.10 था उसके 5% होने का मतलब है कि टीडियस के दर 50 गुना भढ़ जाएगी और अब एक और बहुत ज़रूरी मैं आपको चानकारी देने वाली हूँ लर्निंग लेसंस बनवाने के लिए आपको 8 हो जाने के ज्जुरूरत नहीं बढ़ेगी आप ओनलाइन ही अवेदन करके घर बैटे हुए टेस्ट भी दे सकेंगे और टेस्ट में पास होने के बाद अपना लर्निंग लेसंस घर बैटे बैटे प्राप्त कर सकेंगे हलाकि इस थाई लाइसेंस के लिए ट्रैक पर वहां चला करके ही दिखाना पड़ेगा तो ये सब बदलाव हैं जो कल से आपकी जिंदगी में आने वाले हैं और आपकी जिंदगी को बहुत बदलने वाले हैं इसमें कुछ comfortable हैं, कुछ uncomfortable हैं कुछ आपकी pocket पे जो डालने वाले हैं तो दोस्तो मैं फिर मिलती हूँ किसी और update के साथ तब तक के लिए जै हिंद, जै भारत